Hello guys, welcome back to our channel. So guys, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि IGNOU ने 11th update जो है result की कर दी है। ये 11th update है टर्म एंड एग्ज़ाम्स result की। लास्ट update जो थी वो ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर को हुई थी एंड आज ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर है। तो IGNOU ने दो दिन का result update किया है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का result आया होगा आज। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाकर आप चेक कर सकते हैं अपना एनरोलमेंट नंबर डालकर। बट अभी भी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका result अभी भी इस update में भी नहीं आया होगा। ऐसा नहीं है, जैसे सपोज़ कर लो अगर आपका M E G M E G का है कोई भी एग्ज़ाम है, उसका result आपका आ गया, किसी एक बच्चे का आ गया, किसी एक का नहीं आया होगा, ऐसा भी बहुत सारे केसेस हैं। बट ऐसा है कि आपका डेफिनेटली result आएगा, थोड़ा टाइम लगेगा, सभी का आएगा result, बट थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना है। एंड एक और इम्पॉर्टेंट बात हम कर लेते हैं डिस्कस। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, यूजीसी ने गाइडलाइंस दी थी कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक सभी यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस को result डिक्लेयर करना है। बट IGNOU की तरफ से ऐसा कुछ देखने को मिल नहीं रहा है। दो IGNOU result तो रिलीज़ कर रही है, बट आ, सभी स्टूडेंट्स का update नहीं हो रहा है, तो काफ़ी मुश्किल लग रहा है कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक होगा। आज ट्वेंटी थर्ड है एंड सैटरडे संडे को तो IGNOU result update नहीं करता है। सो let's see क्या यूजीसी न्यू गाइडलाइंस लाती है। अगर कोई भी न्यू गाइडलाइंस आएंगी तो आपको हमारे चैनल पे बता दिया जाएगा। साथ ही में ग्रेड कार्ड भी update हो रहे हैं, तो आप वो भी चेक कर लेना। अपने ग्रेड कार्ड में आपके असाइनमेंट्स के नंबर भी update होते हैं, वही मेन होता है। एंड मेक श्योर हमारे चैनल को subscribe करो और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करो।